Zeenat Aman अपने टाइम की सबसे बोल्ड और ब्यूटीफुल एक्ट्रेस में से एक रही हैं। यहाँ तक कि zeenat aman को उन दिनों bollywood का हर एक अभिनेता डेट करना चाहता था और जिस किसी भी एक्टर के साथ वह काम करती थी उस एक्टर का दिल उन पर आ जाता था। zeenat aman को चाहने वाले तो बहुत थे, लेकिन devanand ने दावा किया था कि वह zeenat aman को बेइंतहा चाहते थे। वे zeenat aman को अपनी जिंदगी बनाना चाहते थे, अपनी लाइफ पार्टनर बनाना चाहते थे, लेकिन Raj Kapoor साहब ने zeenat aman को उनसे छीन लिया। zeenat aman ने फाइनली अब इतने साल बाद devanand की उन बातों पर चुप्पी तोड़ी है और बताया है कि devanand जो कुछ कह रहा है उसमें कितनी सच्चाई है। तो चलो सबसे पहले जानते हैं कि आखिर devanand ने अपनी किताब में zeenat aman के बारे में क्या लिखा था और किस तरह ज़ीनत के प्रति अपने प्यार को बयां किया था। devanand कहते हैं कि zeenat aman और मैंने हरे रामा हरे कृष्णा फिल्म एक साथ की थी। इस फिल्म में हम थे तो एक भाई बहन, लेकिन हमारी केमिस्ट्री को देखकर मैगजीन ने ये छापना शुरू कर दिया कि हम दोनों का अफेयर चल रहा है। फिल्म में ऐसा होता है और ऐसा हुआ भी, मैं उनसे इमोशनली अटैच हो गया। devanand zeenat aman को अपनी फीलिंग्स बताना चाहते थे, लेकिन उससे पहले ही इन दोनों के बीच Raj Kapoor साहब आ गए। devanand आगे लिखते हैं, zeenat aman की फिल्म इश्क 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 जब प्रीमियर हुआ था लिबर्टी सिनेमा में, ये बात 1974 की है। वहां पर मैं भी मौजूद था और zeenat aman की परफॉर्मेंस देखकर मैं उन्हें कॉन्ग्रेचुलेशन करना चाहता था, लेकिन इसी बीच Raj Kapoor आ जाते हैं, zeenat aman को किस करते हैं और उनकी तारीफ करते हैं। ये सभी चीज़ें zeenat aman के साथ मैं करना चाहता था, लेकिन Raj Kapoor ने मुझसे ज़ीनत को तब छीन लिया और मैं उस दिन बहुत जेलस फील कर रहा था। devanand ने कहा, मैंने फिर हिम्मत जुटाई और मैंने डिसाइड किया कि मैं ज़ीनत को एक डेट पर लेकर ज़रूर जाऊंगा और वहां पर मैं अपनी फीलिंग्स बता दूंगा। devanand ने ज़ीनत को ताज के एक रेस्टोरेंट में ले जाने का फैसला किया और वहीं पर वह उन्हें डेट पर ले जाने वाले थे, क्योंकि उस दिन वह ज़ीनत को वहां पर प्रपोज करने वाले थे। लेकिन वहां पर भी अचानक से Raj Kapoor टपक गए। devanand का कहना है, जैसे ही हम ताज के होटल में गए तो वहां पर सामने से शराब के नशे में धुत Raj Kapoor आ गए और उन्होंने ज़ीनत को फिर से अपनी बाहों में ले लिया और उनसे हग करने लगे। और फिर ज़ीनत ने भी Raj Kapoor के साथ वैसा ही किया। उस दिन मुझे जलन बहुत ज़्यादा हुई और उस दिन ज़ीनत थोड़ी बदली बदली लगी। यहाँ पर मुझे पता चल गया था कि अब मैं अपनी फीलिंग्स भी ज़ीनत को बताऊंगा तो कुछ हो नहीं सकता।
devanand ने अपनी फीलिंग्स को अपने दिल में ही रखा। devanand ने आगे कहा कि कुछ दिनों बाद ही मैंने सुना कि zeenat aman को लेकर Raj Kapoor साहब सत्यम शिवम सुंदरम बना रहे हैं। यानी कि devanand ने ये दावा किया था कि Raj Kapoor साहब के साथ zeenat aman का अफेयर था और इसलिए Raj Kapoor साहब ने zeenat aman को सत्यम शिवम सुंदरम में कास्ट किया था। devanand ने कहा कि आगे फिर उनके अफेयर की खबरें आई। अब इस पूरे मामले में फाइनली zeenat aman ने चुप्पी तोड़ दी है और zeenat aman का कहना है कि कई बार लोग जब अपनी बायोग्राफी लिखते हैं तो उसमें मिर्च मसाला या उसे चटपटा बनाने के लिए कई बार वे चीज़ें बड़ा चढ़ा कर लिखते हैं। यही केस था devanand साहब का भी। मैं उनकी बहुत रिस्पेक्ट करती हूँ और वे बहुत अच्छे इंसान हैं, लेकिन जो उन्होंने मेरे और Raj Kapoor के बारे में अपनी बायोग्राफी में लिखा है बहुत गलत है। zeenat aman ने आगे कहा कि पता नहीं devanand ने किस दृष्टिकोण से ये बात लिखी, लेकिन ये दृष्टिकोण बिल्कुल गलत है। उन्होंने कहा कि सही दृष्टिकोण क्या था वह मैं अपनी किताब में लिखूंगी और आखिर सही बात क्या थी मैं बताऊंगी। और रही बात Raj Kapoor साहब की, उन्होंने मुझे सत्यम शिवम सुंदरम में क्यों कास्ट किया तो बता दूं कि मैं उन्हें पहली बार सत्यम शिवम सुंदरम के दौरान ही मिली थी। वह भी एक्ट्रेस के रूप में मिली थी, ना कि प्रेमिका के रूप में। और जो हमारा रिश्ता था वह सिर्फ और सिर्फ प्रोफेशनल था। आपको बता दें कि zeenat aman की सबसे बोल्ड फिल्मों में से एक है सत्यम शिवम सुंदरम, जिसको लेकर काफी कंट्रोवर्सीज भी हुई। साथ ही zeenat aman ने यह भी कहा कि फिल्म सत्यम शिवम सुंदरम उनकी बेस्ट फिल्मों में से एक है और जो रूपा का लुक था वो रूपा का कैरेक्टर था जिसमें कुछ भी वल्गर नहीं था।